नमस्कार, Alpha Maths Classes में एक क्वेश्चन और देखेंगे। Class 10th exercise 6.3 similar triangles chapter है और क्वेश्चन नंबर 13 क्वेश्चन लिखा हुआ है कि D is a point on the side BC of triangle ABC। एक triangle है जिसमें से BC साइड पर D नाम का कोई एक पॉइंट है। एक triangle बनाते हैं ABC जिसमें से BC साइड पर एक D नाम का पॉइंट है। तो ABC triangle हम लोग बना लिए, इस पर D नाम का कोई एक पॉइंट है, BC पर कोई भी एक पॉइंट है D, कहीं भी इसको हम लोग सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। वो इस तरीके से सब्स्टिट्यूट करना है, आगे उसका कंडीशन है लिखा हुआ कि such that angle ADC is equal to angle BAC। मान लेते हैं D नाम का पॉइंट यहाँ है, एंगल ADC ये वाला angle is equal to angle BAC, angle BAC ये वाला कंप्लीट एंगल, ये दोनों एंगल्स आपस में गिवन है, इक्वल है। तो लाना क्या है, to so that CA square is equal to CB into CD, ये हम लोगों को प्रूफ करना है, लाना है। तो एक एक करके सारे इंफॉर्मेशंस को पहले लिखते हैं, फिर इसको प्रूफ करेंगे। तो गिवन, गिवन डेट, पहला चीज तो ये है कि D is a point on BC of triangle ABC। दूसरा इंफॉर्मेशन है कि angle ADC, angle ADC is equal to angle BAC। ये दो इंफॉर्मेशंस हम लोगों को पता है, गिवन है। लाना क्या है, to prove CA square, CA square is equal to CB into CD, ये हम लोगों को लाना है, प्रूव करना है। तो करेंगे प्रूफ, एक एक करके देखते हैं। जो गिवन स्टेटमेंट है हमारा, एंगल ADC और एंगल BAC, ये दोनों गिवन एंगल है कि इक्वल है। हम लोग यहीं से हिंट निकालेंगे, क्लू निकालेंगे, जो गिवन है उसी को हम लोग मान लेंगे कि यही आधार है हमारा, और इसी आधार पर हम लोग काम करेंगे। तो प्रूफ में आ जाइए, angle ADC is equal to angle BAC, और इसी को अगर हम लोग triangle बना दें, इसी दोनों एंगल को अगर हम लोग triangle बना दें तो हमारा काम आसान हो जाएगा। लिखेंगे in triangle ADC and triangle BAC। अब इसी दोनों एंगल्स को हम लोग कन्वर्ट कर लिए किसमें, triangles में। तो और हम लोग जानते हैं कि अगर triangle का दो एंगल भी अगर एटलीस्ट इक्वल मिल गया तो triangles आपस में similar हो सकता है। अगर triangle similar हो जाएगा तो उसका साइड्स प्रोपोर्शनल हो सकता है, और प्रोपोर्शनल हो जाएगा तो ये रिलेशनशिप हम लोग आसानी से ऑब्टेन कर लेंगे। So in triangle ADC and triangle BAC, सबसे पहला स्टेटमेंट तो यही लिखेंगे, angle ADC is equal to angle BAC, मिल गया ए।
दूसरा स्टेटमेंट जो हम लोगों को चाहिए, एक और एंगल हम लोगों को चाहिए। ध्यान से देखिए इस दोनों ही triangle में, triangle ADC में ये सी एंगल मिल रहा है और triangle BAC में यही एंगल मिल रहा है, एक कॉमन है एंगल। सो हम लोग लिख सकते हैं angle A C D, angle A C D is equal to angle B C A. ये दोनों एंगल फिर से इक्वल मिल गया और इसका रीजन हो जाएगा कॉमन। और ऊपर में जो एंगल लिखे हैं A D C is equal to angle B A C, ये गिवन है। और ए ए क्राइटेरिया से, by A A similarity criteria, triangle A D C similar triangle B A C. अगर ये दोनों triangle similar हो गया तो इसका साइड्स होना चाहिए प्रोपोर्शनल। अब कौन साइड किसके प्रोपोर्शनल, A D B A के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो लिखेंगे A D upon B A is equal to D C upon A C, D C upon A C is equal to A C upon B C. मिल गया। अब हमको चाहिए सी ए का स्क्वायर, सी ए ए सी एक ही बात है, यहाँ पर ए सी लिखा हुआ है और यहाँ पर ए सी लिखा हुआ है। ए सी को हम लोग सी ए पढ़ें चाहे ए सी पढ़ें एक ही बात है। अब यहाँ से इस रिलेशनशिप का काम अगर हम लोग करें तो हमारा काम आसानी से बन सकता है। क्रॉसली मल्टीप्लाई कर दे तो हम लोग लिख सकते हैं A C into A C is equal to D C into B C. A C into A C कितना आएगा, A C square, A C square is equal to D C into B C, D C into B C. अब ध्यान से देखा जाए तो सी ए का स्क्वायर मतलब ए सी का स्क्वायर एक ही बात है, इसको सी ए लिखें चाहे ए सी लिखें, सी ए ही लिख देते हैं। सी ए का square is equal to C B, या फिर यहाँ पर लिखा हुआ है बी सी, इसको हम लोग बी सी लिखें चाहे सी बी लिखें एक ही बात है, इसको लिख देते हैं सी बी इंटू सी डी। अब यहाँ डी सी लिखा हुआ है, इसको सी डी लिखें चाहे डी सी लिखें एक ही बात है, यहाँ पर लिख देते हैं सी डी। और यही लाना था, यहाँ पर गोल्डन वर्ड्स में लिख देंगे प्रूव्ड। हमारा काम बन गया। अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, घंटी जरूर दबा दीजिए, वो बेल वाला जो होता है वो। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।